Hey guys, welcome back to my channel. अगर आप लोग भी chapped lips and dark lips की प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो आज आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको एक होम रेमेडी बताने वाली हूँ जो आपकी इन सभी दिक्कतों का सॉल्यूशन होने वाली है। So without any further delay let's get started. तो आज की रेमेडी का जो हमारा मेन इंग्रेडिएंट होने वाला है वो है कोलगेट, और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ approx half tablespoon of rice flour. अगर आप 1 tablespoon of Colgate use कर रहे हैं तो कोशिश कीजिएगा उसमें half tablespoon of rice flour use करें। दोनों ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा और आपकी ये रेमेडी बनकर तैयार हो चुकी है। ये काफ़ी अच्छे स्क्रब का काम करने वाली है। इसमें हमने ऐड किया था कोलगेट, जो आपके लिप्स को काफ़ी अच्छे से एक्सफोलिएट करेगा, आपके डेड स्किन सेल्स को रिमूव करेगा, उन्हें सॉफ्ट एंड वाइब्रेंट बनाएगा। एंड जो कोलगेट में थोड़ा सा मिंटी फ्लेवर आएगा वो आपके ब्लड सर्कुलेशन को काफ़ी इम्प्रूव करने वाला है, आपके लिप्स को काफ़ी हेल्दी बनाएगा एंड यूथफुल बनाएगा। साथ ही साथ आपको इसमें एक कूलिंग इफ़ेक्ट भी मिलने वाला है जो आपके लिप्स पर इन केस कोई इरिटेशन है तो उसको भी सूदिंग इफ़ेक्ट देने में काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है। आफ्टर that हमने इसमें ऐड किया था राइस फ्लोर, जो एक काफ़ी अच्छा एक्सफोलिएंट का अगेन काम करने वाला है, जो आपकी ड्राई स्किन को रिमूव करेगा। इसमें काफ़ी सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो आपके लिप्स को किसी भी तरह के डैमेज से प्रोटेक्ट करेगी। राइस फ्लोर में नेचुरल ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ भी होती है, तो ये आपके लिप्स को काफ़ी लाइटन करेगी एंड पिगमेंटेशन को रिड्यूस करने में भी मदद करने वाली है। तो ये जो हमने रेमेडी बनाई है ये आपके लिप्स पर दो तरीके का काम करने वाली है। सबसे पहले ये आपके लिप्स को काफ़ी अच्छे से एक्सफोलिएट करेगी, डेड स्किन सेल्स रिमूव करेगी एंड सेकेंडली ये आपके लिप्स के पिगमेंटेशन को रिड्यूस करेगी, सॉफ्ट बनाएगी, पिंकिश बनाएगी एंड काफ़ी रेडिएंट भी बनाने वाली है। अगर आप इस रेमेडी को वीक में 2 से 3 बार भी यूज़ करते हैं तो धीरे धीरे आपको अपने लिप्स पर काफ़ी अच्छे डिफरेंस देखने को मिलेंगे। आपको हार्डली 4 to 5 minute के लिए अच्छे से स्क्रब करना है, उसके बाद नॉर्मल वाटर से वॉश कर लीजिएगा। एंड आफ्टर वॉश आप कोई भी अच्छा सा लिप बाम अपने लिप्स पर अप्लाई कर लीजिएगा, आइदर वैसलीन भी आप अप्लाई कर सकते हैं। सो now अब आप भी अपने dark lips को गुड बाय कह दीजिए और अपने लिप्स को ब्राइटर बनाइए सो that आप कॉन्फिडेंटली स्माइल कर सकें। सो I hope आज की वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल रही होगी। फॉर सच मोर वीडियोस मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं कल फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata bye bye, take care and as always धन्यवाद। Thanks for watching.